हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एकदम Tasty और नमकीन यानी कि सॉल्टेड kaju, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं Cashew nut। तो ये हम बहुत ही इजी वे में करीबन तीन से चार मिनट के अंदर बना के रेडी हो जाते हैं। और मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ बहुत ही इजी स्टेप। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और वैल्यूएबल कमेंट्स मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए kaju। मैंने यहाँ पर लिए हैं ढाई सौ ग्राम kaju। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश kaju है और इसे एक बाउल में मैंने निकाल लिया है। साथ ही यहाँ पे करीबन एक टेबल स्पून पानी हमें इसमें ऐड करना है, एक से डेढ़ टेबल, जो आपकी क्वांटिटी है उसके हिसाब से ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा इसे गीला करना है। देन इस तरह से अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए ताकि जो पानी हमने इसमें ऐड किया है वो अच्छे से सारे kaju पे लग जाना चाहिए। देन फिर हमें यहाँ पे लेना है एक कढ़ाई। आप नॉन स्टिक या नॉर्मल आयरन की जो भी कढ़ाई ले सकते हैं और उसमें आपको ऐड करना है नमक। तो करीबन हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, आप देख सकते हैं नमक, ये दो, दो से तीन बड़े टेबल स्पून नमक हमने ऐड कर लिया है। तो यहाँ पे हमारी जो kaju की क्वांटिटी है उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा नमक हमें नहीं लेना है क्योंकि एंड में तो इसे हमें रिमूव कर देना है। तो यहाँ पे आप ऐड करेंगे kaju। गैस का फ्लेम हमारा ऑन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो kaju हमने पानी में मिक्स किए थे, थोड़ा सा पानी लेकर के उसको हम नमक में ऐड कर देंगे और हल्के हाथ से चम्मच से हमें इसे चलाते रहना है और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। हमें यहाँ पे kaju नॉर्मल फ्राई करना है, इसलिए ध्यान रहे कि बिल्कुल भी इस पे दाग नहीं पड़े, उतना ज़्यादा अच्छा दिखेंगे, ये सिर्फ अच्छे से क्रंची हो जाने चाहिए। तो इस तरह से गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इसे एकदम चलाते रहना है, थोड़ी देर के लिए भी छोड़ना नहीं है। उससे क्या होगा कि आपके kaju हो सकता है कुछ kaju नीचे से जल जाएं और इस तरह से दिखने लग जाएं। अगर आप चलाते रहेंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। इस तरह से इसे हल्के हल्के हाथ से चलाते रहिए और गैस का फ्लेम जो है आप लो कर दीजिए। देन फिर थोड़ी देर बाद आपको आप वेट करना है, मीडियम लो पे है इसलिए थोड़ा इसे टाइम लगेगा। तो अभी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कुछ kaju इस तरह से ठीक से अगर हम नहीं हिला पाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से दाग लग सकते हैं, इसलिए इसे प्रॉपर इस तरह से हिलाते रहें। तो इसे बिल्कुल भी ऐसे नहीं होंगे और ये बहुत ज़्यादा गोल्डन गोल्डन दिखने लग जाएंगे जैसे ही अच्छे से नमक में ये हमें पूरा ऐड होना चाहिए, जो भी नमक है सारे kaju पे लगना चाहिए। तो हम इस तरह से हिलाते रहेंगे तो सारे kaju पे जो नमक है वो बहुत ही आसानी से इस पे लग जाएगा। तो करीबन ये प्रोसेस आपको दो से ढाई मिनट तक करेंगे जब तक में हमारे जो kaju हैं वो अच्छे से क्रंची हो जाते हैं। नॉर्मली जब हम kaju को खाते हैं तो हमें थोड़े से इसमें जो रहता है नमी रहती है उस तरह से, लेकिन जब आप इस प्रोसेस से करेंगे तो बहुत क्रंची और बहुत अच्छे लगता है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आप इसे रख सकते हैं और बच्चों को तो खूब ज़्यादा पसंद आते हैं।
तो ये बहुत ईजी स्टेप है और बहुत ही सिंपल है। आप इसे काफ़ी लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो जैसे ही इस तरह से ब्राउन हो जाए, हमें यहाँ पे नमक लगा हुआ है तो इस तरह से निकाल लेना है। आप कोई बड़ा चम्मच या एक साथ भी इसे ऐड करके किसी भी छलनी में इसे छान सकते हैं। बट ये प्रोसेस मुझे थोड़ा ईजी लगता है, ज़्यादा बर्तन भी गंदे नहीं होते और बहुत ईजीली हो जाता है। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसे थोड़ा सा छान लेंगे और ये kaju जो है ये हम एक दूसरे बाउल में अलग से फिर निकाल लेंगे। इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके सारे ही kaju को हम एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। इससे क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा नमक इस पे लगा हुआ है वो छलनी में से छन के बाहर हो जाएगा और हमारे जो kaju हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे सॉल्टेड भी रहेंगे और पूरी तरह से नमक भी इसमें आपको बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। तो ये वाला प्रोसेस बहुत इजी होता है। इस तरह से आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। सारा ही नमक हमारा kaju में से निकल चुका है और इसका जो टेस्ट है वो नमकीन सा बहुत ही क्रंची वाला आ रहा है। तो इस तरह से हम सारे kaju को एक बाउल में निकाल लिए हैं और यहाँ पे अब हमें एक कढ़ाई चाहिए, आयरन की कढ़ाई यूज़ करेंगे जिसमें मैंने पहले कुछ और रेसिपी बनाया था। और यहाँ पे एक चम्मच घी ऐड करना है, देसी घी ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच, जो आपकी kaju की क्वांटिटी है उसके हिसाब से। बस हमें ध्यान रखना है kaju को बहुत ज़्यादा इसमें ऐसे फ्राई नहीं करना है, इसलिए हमें सिर्फ थोड़ा सा ही घी डालना है। तो वो घी हम इस यहाँ पे डाल देंगे और जो गैस का फ्लेम है वो हमें ऑन करना है। तो करीबन आप मान लीजिए कि इसे भी आप मीडियम पे ही रखें, एकदम ज़्यादा घी को बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है या फिर बहुत जल्दी गर्म नहीं करना है। अब वो नमकीन वाले kaju हमें यहाँ पे घी में ऐड कर देना है, यानी कि बाउल में जितने भी kaju है वो सारे आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए एक ही साथ। देन फिर इसे भी हमें हल्के हाथ से चलाते रहना है। यहाँ पे भी गैस का फ्लेम एकदम फुल बिल्कुल नहीं रखना है, बस लो पे रखना है और चलाते रहना है, जिसमें जो भी घी हमने ऐड किया है वो अच्छे से सारे kaju पे लग जाना चाहिए, ताकि ये दिख सकते हैं आप यहाँ पे kaju दिखने में कितने सुंदर दिख रहे हैं, एकदम गोल्डन हो चुके हैं, ऊपर से हमने घी भी ऐड किया है तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक टीस्पून जितना काली मिर्च एकदम बारीक वाला पाउडर, तो वो आप ऐड कर लीजिए और बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है, अदरवाइज कुछ चीज़ ज़्यादा कभी-कभी अच्छी नहीं होती है। तो एक लिमिटेड मात्रा में, यानी कि इतने ढाई सौ ग्राम kaju में हमने एक टेबल, अ, टीस्पून हमने ऐड किया है। तो इस तरह से हमारे kaju है वो लगभग अब हो चुके हैं। बस यहाँ पे सिर्फ ये आपको एक मिनट के अंदर अंदर का प्रोसेस है। देन फिर आप ये kaju यहाँ पे एक बाउल में वापस से निकाल लीजिए। अब आप देख सकते हैं कितने सुंदर दिख रहे हैं, इस पे घी लगा हुआ है, काली मिर्च लगी हुई है और नमक भी है। जब आप इसे खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा और चखना के रूप में तो इजीली खा सकते हैं, नॉर्मली बच्चे भी खा सकते हैं। आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने में पैसे नहीं लगते हैं, बट हाँ एक वैल्यूएबल समय आपका लगता है विद इन एक या दो सेकंड का, तो प्लीज़ वो आप देने की कृपा कीजिएगा। इससे मेरे लिए बहुत हेल्प होगी और एक मुझे पॉजिटिव मोटिवेशन मिलेगा, तो मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी recipes और अच्छे वीडियो लेकर आती रहूँगी। बहुत बहुत धन्यवाद।